नमस्कार, चुनाव से जुड़ा Capital TV का खास शो स्टेट्स ऑफ वॉर देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। आज पूरे देश भर में दीपावली का त्योहार धूमधाम से मनाया जा रहा है। अयोध्या नगरी दीपों से जगमगा रही है। पर सवाल ये है कि विधानसभा चुनाव के नतीजों से पहले इस बार की दिवाली कितनी खास है। एक तरफ pm modi कह रहे हैं कि इस बार तीन दिवाली मनाई जाएगी, एक तो आज जिसका जश्न बीजेपी मना ही रही है, तो दूसरा 22 जनवरी जब अयोध्या के भव्य दिव्य राम मंदिर में रामलला को प्राण प्रतिष्ठा के साथ विराजमान कराया जाएगा, और तीसरी दिवाली होगी 3 दिसंबर वाली जब विधानसभा के चुनाव के नतीजे आएंगे और बीजेपी चुनावी जीत वाली दिवाली मनाएगी। तीन राज्यों में बीजेपी की जीत को लेकर कांग्रेस की दिवाली आज सुनी है। कांग्रेस नेताओं के घर पे सन्नाटा पसरा हुआ है। तो आज बीजेपी और कांग्रेस की चुनावी दिवाली पर ही चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर, बीजेपी तो जश्न के साथ दिवाली मना रही है, लेकिन कांग्रेसियों का क्या हाल है?
देखिए, तमाम दर्शकों को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब राजनीति तो राजनीति है, इतना भी जो कह सकते हैं कि बुरा नहीं होना चाहिए कांग्रेस पार्टी के साथ। अभी दो दिन से जो तस्वीरें टेलीविजन पे आ रही है अयोध्या नगरी की, अब आप ये समझिए कि कांग्रेसियों के कलेजे पे कैसे सांप लौट रहा होगा। अयोध्या की तस्वीरें टेलीविजन पे तमाम रिपोर्टर्स वहां पहुंचे हुए हैं, दीपावली दिखा रहे हैं, कोई Guinness book of world record बता रहा है, तो कोई कुछ बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। ये क्या है? जब तक यूपीए की सरकार थी, जब तक इवन वाजपेयी जी की सरकार, वो तो सेकुलर सरकार थी, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में अयोध्या को बिल्कुल वर्जित कर दिया गया था। तीन मुद्दों को कह दिया गया था कि उसमें कोई चर्चा नहीं, कोई काम नहीं होगा। अयोध्या, आर्टिकल 370, यूसीसी। हिंदुस्तान ने कभी भी अयोध्या को इस रूप में नहीं देखा। प्रभु श्री राम की जन्मभूमि बिल्कुल दीपावली के दिन भी, जबकि वहीं से इस त्योहार की शुरुआत हुई, जब प्रभु श्री राम लंका से लौट के अयोध्या पहुंचे तो अयोध्या को ऐसे ही सजाया गया होगा जैसे कि तस्वीरें आ रही है। और क्या कहने, राम मंदिर, इसका इंपैक्ट होता है। जो लोग भूल गए होंगे, इन तस्वीरों को देखकर अंदर से उनका जो हिंदुत्व है वो जागृत हुआ होगा। और इसीलिए जो आपने अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि कांग्रेस पार्टी टेंशन में है, टेंशन में होना ही चाहिए।
बिल्कुल ही होना चाहिए। ये वही लोग हैं जो जालीदार टोपी पहन के खाना पीना खा के इफ्तार करते थे, लेकिन अयोध्या को अंधेरा छोड़ दिया करते थे। तो उनको इसका असर हो, कड़वी दवाई दी जाए इस पाप के लिए इन लोगों को, तो इसमें तो कोई बुराई नहीं है। यही न्याय कहता है। इसलिए अयोध्या जितना दमकेगा चमकेगा, उतना ही ज्यादा कांग्रेस पार्टी उसके नेताओं के घर में अंधेरा छाएगा।
जी, और नतीजा ये है कि आज अयोध्या में अंधेरा नहीं है, अयोध्या चमक रही है, पर कांग्रेसियों के घर में अंधेरा छा गया है।
अंधेरा तो होना ही है, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि अयोध्या जितना चमकेगा इन लोगों के घर में उतना ही मातम बनेगा, क्योंकि ये विचारधारा के संघर्ष में कांग्रेस पिछड़ चुकी है।
जी।
इस बार क्या हुआ, Yogi Adityanath ने अपने कैबिनेट की बैठक बुलाई अयोध्या में। अयोध्या में बैठक, लखनऊ में नहीं, अयोध्या में बैठक, मतलब उन्होंने एक संदेश दिया कि अब हम राम राज्य की तरफ जा रहे हैं। ये हमारे सिर्फ उत्तर प्रदेश की बात नहीं है, पूरे हिंदुस्तान की एक राजधानी बनने जा रही है अयोध्या, जहां से हम राम राज्य की परिकल्पना को आगे बढ़ाने की शुरुआत कर रहे हैं। ये कैबिनेट की बैठक वो इशारा था, कांग्रेसियों को परेशानी हुई। ऐसे ही चुनाव प्रचार में ही ये पिछड़ चुके हैं, इनकी समस्याएं बढ़ चुकी है। और उसके बाद जब ये भव्य दीपावली अयोध्या में 21 लाख से ज्यादा दिए, तो इसके बाद इन लोगों के पास भगवान श्री राम का नाम लेने का अधिकार नहीं है।
जी।
rahul gandhi श्री राम से चिढ़ते हैं, उनके सामने जय श्री राम के नारे लगाए जाते हैं, तो इनकी परेशानियां तो ये है ही। और चुनाव के बीच में अगर दीपावली हो तो फिर उस समय अयोध्या की जो महिमा है वो इन लोगों की परेशानी का बड़ा कारण बना हुआ है। इनके दफ्तरों में इसलिए अंधेरा है क्योंकि ये जानते हैं कि ये चुनाव तो हम हार ही रहे हैं, 2024 में तो पहले से भी बुरी स्थिति होने वाली है।
जी, खैर सर, आज की दीपावली से बेहतर दिवाली बताया जा रहा है कि 22 जनवरी को मनेगी, लेकिन 3 दिसंबर वाली दिवाली कैसी होगी?
देखिए, 3 दिसंबर की दिवाली कैसी होगी ये तय ये 5 राज्यों की जनता करेगी। लेकिन चूंकि जय श्री राम की बात राजीव ने उठा दी, तो मुझे अचानक ख्याल आया कि एक और इस इंडी अलायंस की बड़ी लीडर है जो उनके सामने कोई जय श्री राम अगर बोल दे तो वो उतर के गालियां देने लग जाती है।
जी।
क्या हुआ? बंगाल के हिंदुओं ने ममता बनर्जी को वोट दिया, क्या नतीजा हुआ?
चुनाव तक ये तमाम जिहादी चुपचाप घर में घुसे रहे, बैठे रहे, कमफ्लाज करके राजनीति कर रहे थे कि सामने कोई नहीं आएगा, इसमें माहौल जो है वो बीजेपी के पक्ष में जाएगा। अगर दाढ़ी टोपी वाले नेता नजर आए, टेलीविजन चैनल के ऊपर तमाम मुस्लिम स्पोक्स पर्सन्स को बैन कर दिया गया, हर जगह हिंदू खास करके ब्राह्मण प्रवक्ताओं को सामने लाकर के टीएमसी ने छलावा किया। यही छल अभी कांग्रेस पार्टी कर रही है। कोई भी कांग्रेस का मुस्लिम लीडर सामने नजर आ रहा है मध्य प्रदेश के अंदर? टेलीविजन पे बयान में प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले लोगों का नाम देखिए। ये लोगों को ठगने के लिए, तो मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, तेलंगाना हो, मिजोरम हो, उनके लोगों को, वहां की जनता को बंगाल का एग्जाम्पल याद रखना चाहिए कि चुनाव हुआ, जय श्री राम से नाराज होने वाली ममता की सरकार आई, हिंदुओं ने वोट दिया और उसके बाद चुनाव के नतीजे के बाद उन्हीं जय श्री राम बोलने वालों के घर में आग लगाई गई, हजारों महिलाओं के साथ बलात्कार हुआ, वहां बलात्कार भी हुआ, हाथ पैर भी तोड़े गए, मर्डर भी हुआ, एफआईआर तक दर्ज नहीं हुआ।
जी।
वहां की पुलिस वो तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ता की तरह काम करने लग गई। ये हाई कोर्ट ने कहा, आप इस चीज की गंभीरता को समझिए। ये कोई बीजेपी का आरोप नहीं, किसी और पत्रकार का आरोप नहीं, किसी एनजीओ वाले का नहीं। हाई कोर्ट ने अपनी सुनवाई के दौरान और अलग-अलग केसेस में कि पुलिस जो है वो निकम्मी हो गई, वो जो पीड़ित है उसके साथ खड़े होने के बजाय जो आताताई थे, जो हिंसा भड़का रहे थे, उसको प्रोटेक्ट करने में लग गई।
जी।
तो ये दिवाली 3 दिसंबर की कैसी होगी, ये छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, मिजोरम, यहां के लोगों को तय करना है।
जी, तो सर आपसे भी जानना चाहेंगे, 3 दिसंबर में कांग्रेस की दिवाली कैसी होगी?
ये कांग्रेस ने पहले ही मान लिया है, सरेंडर कर दिया है कांग्रेस ने। जिस तरीके से ये ग्राउंड में जाकर देखना पड़ेगा, ये rahul gandhi की रैलियां या प्रियंका वाड्रा की रैलियों से तय नहीं होता है कि उनकी रैलियों में भीड़ कितनी है, क्योंकि कमलनाथ को यह पता है rahul gandhi की रैली के लिए एक एक जो कैंडिडेट है उसको अगर लाखों रुपया खर्च करना पड़े भीड़ जुटाने के लिए, पांच पांच सौ रुपया देकर लोगों को लाना पड़े तो भी वो लाएंगे। अगर नहीं लाएगा तो फिर कमलनाथ की राजनीति पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर देंगे। तो इसलिए ये रैलियों में जो कुछ लोग जुट जाते हैं उसकी बात नहीं की जा सकती। बात हो रही है छत्तीसगढ़ में सात सात करोड़ में टिकट बेचने वाले पकड़े जा रहे हैं। महादेव ऐप की बात ही अलग है।
जी, जी।
ये कांग्रेस की हर जगह जो दुर्गति हो रही है ये पहले से ही पता है rahul gandhi को, प्रियंका वाड्रा को कि अभी बहुत मुश्किल है चुनाव जीत पाना, इसलिए सरेंडर तो इन्होंने पहले ही कर दिया है। सन्नाटा दफ्तरों में इस बात के लिए भी है कि अब ये चुनाव का पेस हमारे तरफ आगे नहीं बढ़ेगा, हार सुनिश्चित है। तो इसलिए इन लोगों ने अपने तरीके से बहानेबाजी सोचनी शुरू कर दी है, ठीकरा किस पर फोड़े, मतलब ईवीएम पर या फिर ईडी पर या फिर कोई और एजेंसी ढूंढे एनआईए टाइप की, जिसको कहे कि इन लोगों ने चुनाव हराया, सीआरपीएफ वाले ने बूथ कैप्चर कर लिया, इन लोगों ने चुनाव आयोग में जाकर हमारे खिलाफ रिजल्ट दिलवा दिया।
जी।
ये ठीकरा फोड़ने के लिए मीटिंग कर रहे हैं, चुनाव जीतने के लिए नहीं।
मतलब अब बहानेबाजी ढूंढी जा रही है।
बिल्कुल,
बहुत बहुत शुक्रिया सर आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो आज कांग्रेस नेताओं के घर सन्नाटा पसरा है। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में बीजेपी की जीत पक्की बताई जा रही है। तो वहीं चुनावी नतीजों में कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका लगने वाला है और इस झटके के वजह से कांग्रेस पार्टी में सन्नाटा है और बीजेपी जश्न मना रही है। और 3 दिसंबर जब विधानसभा चुनाव के नतीजे आएंगे उस दिन की दिवाली भी होगी बेहद खास। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।